और इस वक्त की एक बड़ी खबर जो बिल रही हो आपको बता दू तुर्की में NDRF की टीम को बहुत बड़ी काम्यावी हाथ लगी है NDRF की टीम में 6 साल की बच्ची को मलबे की नीचे से सेकुशल बाहर निकाल लिया है ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं 90 घंटे तक रेस्क्यू आपरेशन चलाया गया हर कोशिश की गई कि इस बच्ची को जो मलबे में दबी हुई है उसे बाहर निकाल लिया जाए और आखर कार NDRF को ये बहुत बड़ी सकलता हाथ लगी है बच्ची को सेकुशल 6 साल की मासुम बच्ची मलबे के नीचे दब गई थी उसे सेकुशल अब बाहर निकाल लिया गया है भारत की ओर से ओपरेशन दोस्त के पहर तुर्की ने मदद का अभियान चलाया जा रहा है जिसलिए NDRF और भारती सेना की टीम लगतार लोगों को राहत देने और बचाने की कोशिश में जोटी हुई है तुर्की में राहत और बचाओ कारियों में लगी भारत की NDRF की टीम को बड़ी सफलता हाथ लगी है NDRF ने ये गाजियान टेप में मलबे के नीचे से एक 6 साल की बच्ची को सेकुशल निकाल लिया ग्रीमंत्रिया मिश्चाहन इसका वीडियो ट्विटर पर शेर करते हुए कहा कि हमें NDRF की टीम पर गर्व है तुर्की में NDRF की तीन टीमें काम कर रही है वहाई तुर्की के हैटे प्रांत के सकेंदरून में इंडियन आर्मी ने एक फिर्ल अस्पताल भी बनाया जिसमें घायलू का इलाज किया जा रहा है तुम वार को आए भुकम के बाद तुर्की में चिख पुकार मची है मुसीबत में फसे तुर्की के लोगों को बचाने के लिए भारत ने ऑपरेशन दोस्त शुनू कर दिया किसी भी खुद्रिती आफ़त से निपटने में माहिर लोगों की टीम लेकर भारत के मालवाग जहाज लगातार तुर्की पहुंच रहे है तीसरी बार तुर्की के लिए भारत के C-17 ग्लोब मास्टर विमान नोडान भरी जिसके लिए विदेश राज्य मंत्री वी मुरली धरन भी गाजयाबाद के हिंडन एर बेस पहुँचे हिंडन एर बेस से C-17 ग्लोब मास्टर राहत समंगरी और रेस्क्यू टीमों को लेकर तुर्की रवाना हो गए भुकम के तेज जटकों की वज़े से तुर्की में भारी तबाही हुई है और तभी से भारत राहत समंगरी दवाओं, मेडिकल टीमों और रेस्क्यू टीमों को तुर्की भेज रहा है खुद तुर्की भी इस मदद के लिए भारत की तारीफ करता ठक नहीं रहा लेकिन यही बात पाकिस्तान के गले नहीं उतर रही क्योंकि एक दिन पहले ही तुर्की ने पाकिस्तान के प्रतान मंत्री शहबाज शरीफ को तुर्की आने से रोक दिया था तुर्की ने उनकी यात्रा पर रोक उस वक्त लगाई जब शहबाज शरीफ तुर्की के लिए निकलने ही वाले थे लेकिन जब तुर्की ने उन्हें आने से रोका तो पूरी दुनिया के सामने पाकिस्तान के फजियत हो गई इसलिए तुरकी की मदद के मामले में भी पाकिस्तान ने भारत से रेस लगानी शुरू कर दी के पाकिस्तान कंगाल है इसलिए बेहाल है तुर्की पर आई कुदरती आफ़त से पहले तक पाकिस्तान और तुर्की में तगड़ी दोस्ती थी लेकिन ओपरेशन दोस्त वाले भारत के दाउं से उसका ये गड़जोड भी तूटता दिख रहा है